हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे chiken malai Afghani. बहुत ही मज़ेदार और डिलीशियस रेसिपी है। बिल्कुल Restaurant style में बनाएँगे हम और बहुत ही आसानी से बन भी जाती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा chiken malai Afghani. Chicken बनाने के लिए यहाँ हमने साढ़े सात सौ ग्राम chicken लिया है। इसको अच्छी तरह से धोकर सारा का सारा पानी निकाल लिया है। chicken में बिल्कुल पानी नहीं है। जो इसके बड़े पीसेस थे, हमने उसमें इस तरह से कट लगा लिए हैं। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ हमने एक बड़े साइज़ की प्याज ली है, दस से बारह लहसुन की कली, चार पाँच अदरक लहसुन के टुकड़े, दस से बारह हमने काजू लिए, इस तरह से कट कर लिया है। एक मुट्ठी भर के हरा धनिया लिया है और सात आठ हरी मिर्च ली है। इसकी ग्रेवी तैयार करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी हमने बना ली है। अब हम chicken में ऐड करेंगे। chicken में ऐड कर दी है ग्रेवी हमने यहाँ पर। देखिए, अब हम एक कप भर के दही यूज़ करेंगे। दही गाढ़ा दही होना चाहिए, पानी नहीं होना चाहिए दही में ज़्यादा। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ अमूल की fresh cream ली है। अगर आपके पास ये क्रीम नहीं है तो आप घर की ताज़ा क्रीम भी यूज़ कर सकती है। थोड़ा दूध ऐड करके, आधा दूध, आधा क्रीम ऐड करके आप इसमें वो यूज़ कर सकती हैं। मैरिनेशन के लिए फ्रेंड्स एक डेढ़ घंटा रखना पड़ता है। मैं यहाँ एक घंटे के लिए रखूँगी। अगर आपके पास ज़रा टाइम है तो डेढ़ घंटा भी रख सकती हैं। वन टीस्पून भर के हमने इसे dakhni mirch powder डाला है, वाइट वाली dakhni mirch. नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिलाएँगे। अच्छी तरह से मिलाएँगे जिससे chicken में सारे मसाले मिक्स हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मिलाएँगे और इसको एक घंटे के लिए रख देंगे अलग मैरिनेशन करने के लिए। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप डेढ़ घंटे के लिए भी रख सकती है। देखिए फ्रेंड्स, एक घंटा हो गया है। अब हम इसको chicken को फ्राई करेंगे। अच्छी तरह से हमारा chicken हो गया है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमने एक पैन लिया है, इसमें थोड़ा ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ऐड कर दिया है फ्रेंड्स, थोड़ा ऑयल हमारा गर्म हो जाए तब हम इसमें chicken के पीसेस ऐड करेंगे। chicken की ग्रेवी ऐड नहीं करनी है, ग्रेवी हमें बाद में ऐड करनी है। अभी हम chicken के पीसेस ऐड करके अच्छी तरह से उनको गोल्डन ब्राउन करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सारे पीसेस हमें इसी तरह से रखने हैं और अच्छी तरह से इनको गोल्डन ब्राउन करना है। फ्रेंड्स, आप इस तरह से बनाएँगे तो बहुत ही ज़बरदस्त और लजीज बनकर तैयार होगा chiken malai Afghani. High flame पर इसको हमें गोल्डन ब्राउन करना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई होना है।
देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे पीसेस ऐड कर दिए। अब देखते हैं इसको हम पलट कर। हमारा chicken देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो रहा है। अब हम पलट देते हैं इसके पीसेस को सबको। अच्छी तरह से हमें गोल्डन ब्राउन करना है chicken. सारे पीसेस हमने पलट दिए हैं, देखिए। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि हमने कैसा बनाया है और आपका कैसा बना है chiken malai Afghani, ज़रूर कमेंट कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा chicken अच्छी तरह से हो गया है। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे और बाकी का जो chicken हमारा बचा हुआ है वो भी हमें इसी तरह से गोल्डन ब्राउन करना है। अच्छी तरह से हो गया। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने बाहर निकाल लिया और जो हमारा बाकी का बचा हुआ chicken है वो भी हमें इसी तरह से गोल्डन ब्राउन करना है और हमें इसकी ग्रेवी तैयार करनी है। देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया हमारा chicken बनकर तैयार हुआ है। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर हुआ है। बहुत ही अच्छे से कलर आया है chicken पर। हमने यहाँ एक पैन लिया है जिस ऑयल से हमने chicken को ब्राउन किया था, उसी ऑयल को हमें पैन में ऐड करना है। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। एक बटर की टिक्की ऐड करेंगे इसमें हम, अमूल बटर की टिक्की। इसमें खड़े मसाले जाएंगे, तीन तेज़ पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा जाएगा, चार पांच हरी इलायची जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें ग्रेवी ऐड करेंगे। जो हमारी बची हुई ग्रेवी थी वो ऐड कर देंगे हम इसमें। ग्रेवी हम ऐड करके दस मिनट तक पकाएंगे इसको अच्छी तरह से। देखिए फ्रेंड्स, हमने सारी ग्रेवी ऐड कर दी है। अब इसको पकाएंगे हम। थोड़ा कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे इसमें। कस्तूरी मेथी से chicken का फ्लेवर बहुत ही मज़ेदार बनता है। chiken malai Afghani का फ्लेवर बहुत ही मज़ेदार बनेगा। कस्तूरी मेथी आप ज़रूर ऐड कीजिएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे इसको, चलाएंगे अच्छी तरह से। वन टीस्पून हम इसमें chicken मसाला ऐड करेंगे।
अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, नमक की क्वांटिटी आपको अपने हिसाब से रखनी है। मुझे यहाँ नमक की क्वांटिटी थोड़ी कम लग रही है, फीका फीका सा लग रहा है तो मैं थोड़ा नमक और ऐड करूँगी इसमें। अगर आपके नहीं है तो आप मत कीजिएगा, अगर ज़रूरत है तो ही कीजिएगा, नहीं तो मत कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैं थोड़ा नमक ऐड किया है, मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा था इसलिए मैंने नमक ऐड कर दिया है। अब हम इसको 10 मिनट तक पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो गए। अब हम इसमें chicken के पीसेस ऐड करेंगे। सारे के सारे chicken के पीसेस ऐड करेंगे इसको हम। देखिए फ्रेंड्स, हमने सब ऐड कर दी है। इसको अच्छी तरह से मिलाकर 10 मिनट तक हम पकाएंगे हाई फ्लेम पर, जिससे हमारा chicken अच्छी तरह से कुक हो जाए और ग्रेवी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और टेक्सचर बहुत अच्छा आ जाएगा ग्रेवी और chicken का। तब तक हम पकाएंगे इसको 10 मिनट तक ढककर। देखिए फ्रेंड्स, एक बार हम chicken तैयार चेक कर लेते हैं। 10 मिनट हो गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, chicken हमारा लगभग बनकर तैयार हो गया है। ग्रेवी ने हमारी तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे और chicken हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और झटपट बनकर तैयार भी हो जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। देखिए फ्रेंड्स, इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। हरा धनिया ऐड कर दिया है हमने इसमें। देखिए फ्रेंड्स, हमारा chiken malai Afghani बनकर तैयार है। ज़बरदस्त और लजीज बनकर तैयार है, देखने में ही लग रहा है। आप एक बार कमेंट ज़रूर कीजिएगा किस तरह से बना है हमारा chiken malai Afghani. फ्रेंड्स, अगर आप ने वीडियो को पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ Shibu kitchen को फॉलो कीजिए फ्रेंड्स। और एक बार आप chiken malai Afghani बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़ीज़ और लजीज और ज़बरदस्त बना है।